कक्षा साथ सामाजिक पाठ एक अल इद्रीसी एक अरब भूगोल वित्ता था जिसने सन 1154 में दुनिया के एक हिस्से का नक्षा बनाया मिनहाज सिराज फार्सी के इतिहासकार थे जिन्होंने पंजाब, हरियाना और गंगा यमुना के बीच में स्थित इलाकों के लिए हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया विदेशी को हिंदी में परदेशी कहा जाता है विदेशी को फार्सी में अजन्बी कहा जाता है हाथ से लिखे गए लेख को पांडुलिपी कहते हैं ऐसा स्थान जहां दस्तावेजों और पांडुलिपीयों को संग्रहित किया जाता है उसे अभिलेखागार कहा जाता है हाथ से पांडुलिपियों की प्रतिकृती बनाने वाले व्यक्ति को लिपिक अथ्वा नतलनवीस कहते थे छोटे आकार के चित्र को लगुचित्र या मिनियेचर कहा जाता है जियाउद्दीन बर्नी चौधवी शताबदी का एक इतिहासकार था जिसने अपने एक वृतांत को दो बार लिखा पहली बार 1356 में और दूसरी बार 1358 में लिखा लेकिन इतिहासकारों को 1971 तक पहली बार वाले वृतांत के बारे में जानकारी नहीं थी बारूद वाले हतियारों को आगनेयास्त्र कहा जाता था राजपूत नाम राजपुत्र अर्थात राजा का पुत्र से निकला है किसी भी क्षेत्र के पर्यावरन और वहां के रहने वालों की सामाजिक और आर्थिक जीवन शैली को पर्यावास कहा जाता है मसालिक अलब सर्फी ममालिक अलमसर की रचना मिसर के शिहाबुद्दीन उम्रीने की कवी अमीर खुसरों ने संस्कृत भाशा के लिए कहा कि यह किसी खेतर विशेश की नहीं है यह एक प्राचीन भाशा है इसे केवल ब्राहमन जानते हैं आम जनता नहीं जानती कोई प्रभावशाली धनी व्यक्ति जो किसी कलाकार-शिल्पकार विद्वान जैसे किसी अन्य व्यक्ति को मदद यह सहारादे सनरक्षक कहलाता है इस्लाम के विद्वान धर्म शास्त्रियों और न्याय शास्त्रियों को उलेमा कहा जाता था शिया मुसल्मान पैगंबर साहब के दामाद अली को मुसल्मानों का विधिसम्मत नेता मानते थे सुन्नी मुसल्मान खलीफाओं के प्रभुत्व को स्वीकार करते थे भारत में हन्फी और शफी इसलामी न्याय सिध्धान्त प्रमुख है उन्नीसवी सदी के मध्य में अंग्रेज इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को तीन भागों में बाटा था हिंदू, मुसलिम और ब्रिटिश